संवैधानिक विकास के अंतर्गत लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय। बात कर लेते हैं 1773 की। तो रेगुलेटिंग एक्ट इस वर्ष आया था और इस एक्ट के माध्यम से बंगाल में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। charter act 1813 में जो आया था, इस 1813 के चार्टर्ड एक्ट के द्वारा पहली बार भारतीयों की शिक्षा पर खर्च के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की व्यवस्था की गई थी। 1833 के चार्टर्ड एक्ट के द्वारा कंपनी का भारतीय व्यापार पर से एकाधिकार समाप्त कर दिया गया था। अठारह सौ अट्ठावन के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा भारत पर शासन का अधिकार ब्रिटिश क्राउन को मिला। भारत के प्रशासन की देखभाल के लिए एक भारत मंत्री या सचिव की व्यवस्था की गई। गवर्नर जनरल को अब वायसराय कहा जाने लगा। 1861 के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा पहली बार विभागीय एवं मंत्रिमंडलीय प्रणाली की नींव रखी गई। इसके अंतर्गत लेजिस्लेटिव काउंसिल की स्थापना की गई। 1892 के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा पहली बार विधान परिषद से बजट पर बहस करने का अधिकार मिला, परंतु मत विभाजन का अधिकार नहीं था। उन्नीस के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की सुविधा उपलब्ध कराई गई। विधान परिषदों के अध्यक्ष की अनुमति से सदस्यों को सार्वजनिक हित के विषयों पर प्रश्न पूछने का अधिकार मिला। 1919 के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा भारत में एक नए अधिकारी भारतीय हाई कमीशन की नियुक्ति की गई। केंद्रीय व्यवस्था को द्विसदनी बनाया गया, जिसमें भारतीय विधानसभा और भारतीय राज्य परिषद के विभाजित किया गया। प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था इसी दौरान आई। सिखों को विशेष प्रतिनिधित्व भी प्राप्त हुआ। अगर 1935 के भारत परिषद अधिनियम के विषय में बात करें तो इस अधिनियम द्वारा केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था, प्रांतीय स्वायत्तता की व्यवस्था की गई। सांप्रदायिक निर्वाचन का अधिकार हरिजनों, भारतीय ईसाइयों, एंग्लो इंडियनों को भी मिल गया। 1947 1947 के भारत स्वाधीनता अधिनियम के द्वारा भारत को पूर्ण स्वतंत्रता मिली।